आज की इस वीडियो में NFL के Section A technical के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि attendant grade one Mechanical fitter के लिए है। तो ये Practice_Set 1 है। तो आइए फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, आजकल भारत में माप की कौन सी प्रणाली प्रचलित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एम के एस प्रणाली। अब देखते हैं ये F P S, C G S और एम के एस प्रणाली आखिर है क्या। अब देखते हैं एफ पी एस प्रणाली क्या है। एफ फोर होता है फुट, और जो फुट होता है वो लंबाई जो होता है वो फुट में मापते हैं इस प्रणाली में। पी फोर होता है पाउंड, तो जो पाउंड होता है यानी कि जो द्रव्यमान होता है वो इस प्रणाली में पाउंड में मापते हैं। एस फोर होता है सेकंड, तो जो सेकंड होता है यानी जो समय होता है वो सेकंड में मापते हैं इस प्रणाली में, यानी कि एफ पी एस प्रणाली में। नेक्स्ट है सी जी एस प्रणाली। इस प्रणाली में क्या क्या मापते हैं, क्या क्या बोलते हैं? तो जो सी है मतलब कि सेंटीमीटर जो है वो यानी कि लंबाई जो है वो सेंटीमीटर में मापते हैं इस प्रणाली में। फिर क्या है जी, जी से ग्राम, जो ग्राम है यानी कि जो द्रव्यमान है वो ग्राम में मापते हैं इस प्रणाली में। और ये जो एस है यानी कि सेकंड जो है यानी कि जो समय है वो सेकंड में मापते हैं इस प्रणाली में। उसके बाद क्या है एम के एस प्रणाली, तो एम से मीटर यानी कि जो लंबाई है वो मीटर में मापते हैं इस प्रणाली में। के से क्या है किलोग्राम, तो जो किलोग्राम यानी कि जो द्रव्यमान है वो किलोग्राम में मापते हैं इस प्रणाली में। एस फोर क्या है, एस फोर सेकेंड यानी कि जो टाइम है जो समय है वो सेकेंड में मापते हैं इस प्रणाली में। यानी कि जो भारत में प्रचलित है वो तो है एम के एस प्रणाली, मतलब यही प्रणाली जो है वो भारत में प्रचलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second, F P S system में भार की इकाई क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पाउंड। और एक पाउंड जो होता है, एक पाउंड, एक पाउंड बराबर क्या होता है? तो एक पाउंड बराबर होता है zero point four five three six K G होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, वह कौन सी इकाई है जो सभी प्रणालियों में प्रयोग की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सेकेंड। अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले पढ़ा जो एफ पी एस प्रणाली था, जो सी जी एस प्रणाली था, उसके बाद जो एम के एस प्रणाली था, उसमें सारे में कॉमन क्या था? तो जो सेकंड है वो सारे में कॉमन था। तो इसे भी आप पता लगा सकते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, एक इंच में कितने सूत होते हैं?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आठ सूत होते हैं। और एक इंच में, एक इंच में कितना सेंटीमीटर होता है? तो होता है two point five four centimetre होता है। और एक इंच में कितना एम एम होता है? तो वो होता है twenty five point four M M होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, एक किलोमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दस लाख होते हैं मिलीमीटर। और सौ सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर बराबर क्या होता है? तो एक मीटर के बराबर होता है। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेकंड किसकी माप है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कोण की माप सेकंड है। और बल जो है, बल का एसआई जो मात्रक होता है वो क्या होता है? वो न्यूटन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, रूल किस प्रकार का यंत्र है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लंबाई मापने का यंत्र जो है वो क्या है? रूल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, steel rule किस स्टील के बने होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्टेनलेस स्टील के बने होते हैं स्टील रूल। और जो माइल्ड स्टील है वो, वो साधारण जो कैलिपर होता है, साधारण कैलिपर, वो किस चीज़ का बना होता है? तो माइल्ड स्टील का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, सा-, साधारणतः कैलिपर निम्न धातु के बने होते हैं। तो अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले यही पढ़ा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि माइल्ड स्टील के बने होते हैं साधारण कैलिपर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, ब्रिटिश प्रणाली में लंबाई की इकाई निम्न हो, होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फुट होती है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नो-, नोटिफिकेशन टाइम से मिलता रहे। अगर आप चाहते हैं इस वीडियो का पीडीएफ तो आप हमारे telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.